हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Axis small cap fund direct plan के ग्रोथ में। इसमें हम लोग कंप्लीट डिटेल्स एनालिसिस करने वाले हैं कि कंपनी का पिछला एक मंथ, छः मंथ, एक साल, तीन साल और पाँच साल के अंदर क्या रिटर्न रहा है, अभी इनका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट हम लोग क्या लगा सकते हैं, इसका फंड साइज क्या है, साथ ही साथ हम लोग इसका रिटर्न कैलकुलेटर देखेंगे और देखेंगे कि Axis small cap fund direct growth के अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं Axis small cap fund direct growth का जो रिटर्न की हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो एक महीने के अंदर कंपनी का जो रिटर्न है वो दिया है 3.44% का रिटर्न जो है एक मंथ के अंदर है। अब बात कर लेते हैं हम लोग छः महीने का, तो छः महीने में 18% का कंपनी ने रिटर्न दिया है। अब बात कर लेते हैं हम लोग इसका एक साल का रिटर्न का, तो एक साल में 23.94% का जो है रिटर्न दिया है पिछले एक साल के अंदर। अब बात कर लेते हैं हम लोग तीन साल का, तो तीन साल में जो रिटर्न है वो है 37.38% का रिटर्न दिया गया है पिछला तीन साल के अंदर। अब बात कर लेते हैं हम लोग पाँच साल का रिटर्न का, तो पाँच साल में जो है लगभग 24% का रिटर्न है Axis small cap fund direct growth का। ये तो अभी हम लोगों ने देखा सबसे पहले इसका रिटर्न। अब हम लोग इसकी एक एनएवी की प्राइस और सारी जानकारी लेते हैं। तो अभी जो है इसका एक एनएवी का प्राइस है चौरासी रुपया आठ पैसा और ये 5 स्टार रेटिंग है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप 100 लगा सकते हैं। इसका जो फंड साइज है वो है 14,251 करोड़। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ कि इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, चौरासी रुपया आठ पैसा। ये 5 स्टार रेटिंग है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप 100 लगा सकते हैं। इसका जो फंड साइज है वो 14,251 करोड़ है। अब हम लोग इसकी रिटर्न कैलकुलेटर को थोड़ा सा कैलकुलेट कर देख करके देखते हैं। तो यदि आप पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा कर रहे हैं, मंथली एसआईपी कर रहे हैं, तो फिर आपका रिटर्न क्या रहने वाला है। तो यदि आप पाँच हज़ार पर मंथ जमा कर रहे हैं हर मंथ, तो आपका एक साल के अंदर जो पैसा जमा होगा वो जमा होगा साठ हज़ार रुपया, आपको मिलेगा अड़सठ हज़ार छः सौ चौदह रुपया। अब बात कर लेते हैं हम लोग तीन साल का, तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलेगा दो लाख संतावन हज़ार सात सौ सत्रह रुपया। अब बात कर लेते हैं हम लोग पाँच साल का इसका रिटर्न कैलकुलेटर, तो पाँच साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा तीन लाख रुपया, आपको मिलेगा पाँच लाख बिरानवे हज़ार छः सौ पचपन रुपया, यानी कि 97% ज़्यादा। अब हम लोग इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है इस पे हम लोग बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर टोटल 82 स्टॉक लिस्टेड है, लेकिन यहाँ से हम लोग टॉप 10 जो स्टॉक है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जो टॉप 10 स्टॉक है। तो सबसे पहला टॉप 10 के अंदर स्टॉक जो आता है वो है नारायणा हृदयालय लिमिटेड, दूसरा सीसीएल प्रोडक्ट्स इंडिया लिमिटेड, तीसरा है चोला फाइनेंस होल्डिंग लिमिटेड, चौथा है ब्रिज इंटरप्राइजेस लिमिटेड। अब पांचवा हम लोग जाते हैं, पांचवा में है गैलेक्सी लिमिटेड, छठा है Krishna institute of medical science limited, आठवां है फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्रियल लिमिटेड, नौवां है बिरला सॉफ्ट लिमिटेड, दसवां है कैनफिन होम्स लिमिटेड और दसवां है ब्लू स्टार लिमिटेड। ये टोटल टॉप टेन स्टॉक इसके अंदर लिस्टेड है। ऐसे इस mutual fund के अंदर टोटल 82 स्टॉक लिस्टेड है, लेकिन टॉप टेन के बारे में अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। तो आज इस छोटी सी वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Axis small cap fund direct growth के बारे में। अब यहाँ पे थोड़ी सी हम लोग बात कर लेते हैं, क्या अभी हम लोग इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। तो इसका हम जब ऑल टाइम पे जाते हैं तो ऑल टाइम पे ज़रा ग्राफ को समझेंगे तो इसका जो मेन जो जो है एनएवी जो भागना स्टार्ट हुआ था वो 2020 के बाद जो है दिन प्रतिदिन इसका जो है इंक्रीज होते चला गया। तो 2020 से जो ये चाह रहा था अभी जो है 2023 आ चुका है, 2023 मिड चल रहा है और अभी जो है देख सकते हैं एक एनएवी का प्राइस चौरासी रुपया है। तो आप इसको कहाँ पे देख रहे हैं? यदि आप इस पे इन्वेस्ट करने का मन बना रहे हैं तो बिल्कुल बना सकते हैं। क्यों? इसमें थोड़ा सा रिक्सी है, ये यहाँ पे आपको कंप्लीट लिखा हुआ मिलेगा वेरी हाई रिक्सी। ये इक्विटी है, स्मॉल कैप के अंदर आता है। इसमें यदि आप अपना पैसा को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा रिक्सी है, ये इसमें कम भी होने के चांसेस रहती है। लेकिन एक चीज़ कहता है स्टॉक मार्केट कि आप जितना बड़ा रिस्क लोगे उतना ही बड़ा आपका फ़ायदा होगा। तो बेसिकली यदि आप रिस्क लेने वाले हैं तो लीजिए, इस mutual fund के अंदर आप अभी भी अपना पैसा को इन्वेस्ट कर सकते हैं। अभी इनका एक एनएवी का प्राइस चौरासी रुपया के आसपास है। आने वाले पाँच साल सात साल के अंदर ये एक एनएवी आपको जो है डेढ़ सौ से ऊपर देखने को मिलेगा। तो चलिए हम लोग फिर मिलते हैं नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।